नमस्कार, आप देख रहे हैं Mass Comm Junction. मैं डॉक्टर प्रदीप कुमार हाजिर हूँ एक और नई वीडियो के साथ। प्रिय विद्यार्थियों, आज हमारा विषय है OsgoodModel of Communication. आज के इस लेक्चर में हम समझने का प्रयास करेंगे कि CharlesEOsgood जिन्होंने मॉडल दिया है, उन्होंने संचार के बारे में क्या बताया है, उन्होंने कैसे संचार के फ्लो के बारे में हमें बताया, किस प्रकार संचार का फ्लो होता है, कम्युनिकेशन का फ्लो होता है, और समझने का प्रयास करेंगे कि संचार के क्षेत्र में इस मॉडल का कितना महत्व है। साथ ही इसकी मेरिट और डीमेरिट्स पर भी हम चर्चा करेंगे। Charles E Osgood, Charles Egerton Osgood एक अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट, प्रोफेसर और communication scientist रहे हैं। उन्होंने 1954 में ये मॉडल दिया। साथ में WilburSchramm जो एक बहुत अच्छे संचार वैज्ञानिक रहे हैं, उन्होंने भी इस मॉडल में कंट्रीब्यूट किया, इसलिए हम इसे ऑसगुड और श्रेम मॉडल के नाम से भी जानते हैं। आइए अब OsgoodModel के अलग-अलग एलिमेंट्स हैं, कंपोनेंट्स हैं, उनको हम समझने का प्रयास करते हैं कि कैसे ये मॉडल, अ, काम करता है, कैसे इसमें कम्युनिकेशन का फ्लो होता है। इस मॉडल को समझने से प-, पहले आपको खुद को इसमें एज अ पार्टिसिपेंट इसमें शामिल करना पड़ेगा। मान लीजिए आप अपने दोस्त से किसी विषय पर बात कर रहे हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा कि OsgoodModel of Communication interpersonal communication, यानी जब आप एक दूसरे आदमी से बात करते हैं, साथ ही जब स्मॉल ग्रुप, दो स्मॉल ग्रुप हैं, दो दो तीन तीन लोग उसमें हो सकते हैं, चार लोग हो सकते हैं, वो जब आपस में बात करते हैं तो वहाँ पे ये लागू होता है, वहाँ पे अप्लाई होता है और वहीं के लिए मॉडल बना है। फ़िलहाल हम इसको इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन, यानी आप अपने दोस्त के साथ बात कर रहे हैं, उस लिहाज से इसको समझने का प्रयास करेंगे तो बहुत आसानी से इसको समझ सकेंगे उदाहरण के ज़रिए। सपोज कीजिए आप अपने दोस्त से बात कर रहे हैं और मुद्दा है करप्शन। तो सबसे पहले आप एक एनकोडर हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप करप्शन के मुद्दे पर अपने दोस्त के साथ चर्चा कर रहे हैं। आप कहीं कैंटीन में बैठे हैं या कहीं घूमने जा रहे हैं और वहाँ पे आप बातचीत के लिए बैठे हैं थोड़ी देर के लिए अपने फ्रेंड के साथ। आपके दिमाग में ये विषय आया कि करप्शन पे हमें चर्चा करनी चाहिए। देन आपने जो बोला, आपने कुछ एनकोड किया, आपके दिमाग में जैसा भी सोचना करप्शन के बारे में कि करप्शन क्यों बढ़ रहा है, भ्रष्टाचार क्यों बढ़ रहा है, कैसे इसको कम किया जा सकता है, कौन इसके लिए जिम्मेदार है, आपने अपनी राय रखी, यानी आपने अपना मैसेज दिया। अब आपका मैसेज आपके फ्रेंड के पास पहुंच जाता है, उसको हम मान लेते हैं आपका दोस्त है, उसके पास आपका मैसेज पहुंच जाता है जो आपने राय रखी है करप्शन के बारे में, और आपका दोस्त अपने तरीके से आपकी राय को या आपकी बात को समझने का प्रयास करता है, यानी जो बात आपने रखी आपकी बात को समझने का प्रयास करता है, डिकोड करता है आपका फ्रेंड, और फिर उसको इंटरप्रेट करता है, व्याख्या करता है, समझता है। बिल्कुल दिमाग में जैसे आपके मंथन हुआ, आपने भ्रष्टाचार पे आपके दिमाग में आया कि आप हमें बात करनी चाहिए, आपके दिमाग में काफ़ी मंथन आपने किया, फिर उस पर अपना पॉइंट ऑफ व्यू आपने रखा, आपके दोस्त ने उसको समझा, फिर वो भी अपने दिमाग में उस पर मंथन कर रहा है, उसकी व्याख्या कर रहा है, उसका विश्लेषण कर रहा है, उसको समझने का प्रयास कर रहा है। यानी इस प्रोसेस को बोलते हैं इंटरप्रिटेशन।
और वो एक इंटरप्रेटर की भूमिका निभा रहा है। जब वो उसको समझ लेता है, आपने एक पॉइंट रखा, फिर उसने उस पॉइंट को समझा, हो सकता है उससे सहमत भी हो, हो सकता है आपकी बात से वो असहमत भी हो, कुछ भी हो सकता है, लेकिन उसको समझने के बाद वो आपको रिप्लाई करता है, उसको इंटरप्रेट करने के बाद आपको रिप्लाई करता है और वो खुद एक एनकोडर बन जाता है, यानी वो अपनी भाषा में फिर आपको जवाब देता है आपकी बात को समझने के बाद, तो वो बन जाता है एनकोडर और वो अपना मैसेज फिर आप तक भेजता है और फिर आप एक डिकोडर की भूमिका में होते हैं। आप अपने दोस्त के मैसेज को समझने का प्रयास करते हैं, डिकोड करते हैं कि आपने जो बोला था उस पर आपके दोस्त ने क्या रिप्लाई दिया है। मंथन करने के बाद अब आप उसको डिकोड कर रहे हैं। डिकोड करने के बाद आप खुद उसको इंटरप्रेट कर रहे हैं, जैसा कि आपके दोस्त ने भी इंटरप्रेट किया था, आप उसकी व्याख्या कर रहे हैं, आप उसको समझ रहे हैं। हो सकता है आपने एक पॉइंट बोला हो, उस पॉइंट में आपके फ्रेंड ने एक और पॉइंट ऐड कर दिया। जैसे आपने कहा कि जो बढ़ता भ्रष्टाचार है उसके लिए सरकार की नीतियाँ जिम्मेदार हैं, लेकिन आपके दोस्त ने उसमें एक और एस्पेक्ट ऐड किया कि केवल सरकार नहीं, केवल संस्थाएं नहीं, बल्कि जो आम आदमी है वो भी कहीं ना कहीं बराबर का इसमें जिम्मेदार है करप्शन को जो बढ़ावा मिल रहा है। हो सकता है उसने एक पॉइंट ऐड किया हो, आप उस पॉइंट को समझने का प्रयास करते हैं और फिर रिप्लाई करते हैं अपने फ्रेंड को। हो सकता है आप ये भी कह दें कि नहीं, आम आदमी इतना जिम्मेदार नहीं है, अगर ऊपर से सिस्टम ठीक हो तो सारा सिस्टम ठीक हो सकता है। हो सकता है आप उसकी बात से सहमत भी हो सकते हैं कि हाँ आप ठीक हैं, अगर हम अपने स्तर पर प्रयास करें, हम रिश्वत देना ही बंद कर दें तो लेने वाला क्या करेगा। ऐसा भी हो सकता है कि आप एक पक्ष रख रहे हैं, दूसरा आपका जो साथी है जिससे आप दोस्त से बात कर रहे हैं वो बिल्कुल अलग बात कर रहा है, और हो सकता है आप बिल्कुल भी एक दूसरे से सहमत नहीं हो पा रहे हैं, लेकिन ये बातचीत चल रही है, आप कह रहे हैं फिर वो रिप्लाई कर रहे हैं, फिर वो उसके रिप्लाई को सुन के आप अपना रिप्लाई दे रहे हैं। तो ये जो प्रोसेस है जो यहाँ पे आप देख रहे हैं, जो एक सर्कुलर फॉर्म में बना हुआ है, लगातार ये प्रोसेस चलती रहती है। आप बोलते हैं, फिर आपका फ्रेंड रिप्लाई करता है, फिर वो अपना एक रिप्लाई तैयार करता है, फिर आप तक मैसेज पहुँचता है, आप उसको इंटरप्रेट करते हैं, फिर आप उसको जवाब देते हैं। तो ये प्रोसेस लगातार चलती रहती है सर्कुलर फॉर्म में। That's why we call it a circular model also. ये रूटीन में आप देखते हैं अपने पेरेंट्स के साथ, अपने पापा के साथ, अपनी बहन के साथ, अपने दोस्त के साथ चर्चा कर रहे होते हैं आप, और आप जैसा कि मैंने बताया इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन यानी पर्सन टू पर्सन जब कम्युनिकेशन होता है वहाँ के लिए मॉडल बिल्कुल उपयुक्त है। तो जो नए एलिमेंट ऐड किए हैं CharlesEOsgood ने अपने मॉडल में, वो आप एनकोडर, एनकोडर देख रहे हैं। एनकोडर मतलब जो मैसेज का सोर्स है, मैसेज को एक कम्युनिकेट कर रहा है एज ए कम्युनिकेटर, वो उसका एनकोडर है। और डिकोडर वो है जो मैसेज को रिसीव कर रहा है। और इसमें एक ही आदमी एक बार एनकोडर भी होता है, एक बार डिकोडर भी होता है। जब अपने दोस्त को आप कुछ कह रहे होते हैं, अपना मत रख रहे होते हैं, अपनी ओपिनियन रख रहे होते हैं, तो आप एक कम्युनिकेटर हैं। और जब आप आपका दोस्त अपनी बात रख रहा है तो आप वहीं पे एक रिसीवर की भूमिका भी निभाते हैं। तो यहाँ पे आप और आपका दोस्त दोनों अलग-अलग भूमिका में होते हैं। एक बार वो रिसीवर की भूमिका में होता है, वो कम्युनिकेटर की भूमिका में होता है, तो दूसरी बार वो कम्युनिकेट करता है, आप उसको रिसीव करते हैं। और ये प्रोसेस लगातार चलती रहती है। और इसमें जैसे कि हमने पहले के जो मॉडल्स हमारे थे, चाहे वो लॉसवेल मॉडल है, शैनन एंड वीवर मॉडल है, उस वो सारे लीनियर मॉडल थे।
उसमें एक लाइन में कम्युनिकेशन हो रहा था, लेकिन यहाँ पे जैसा कि आपने देखा फीडबैक एक नई चीज़ सामने आई है, लगातार फीडबैक मिलता रहता है और डिस्कशन का जो प्लेटफॉर्म है वो कहीं ना कहीं बढ़ता रहता है, उसका दायरा लगातार बढ़ता रहता है। और इसमें मल्टी लेयर एक कम्युनिकेशन का फ्लो बनता है, मल्टी लीनियर आप कह सकते हैं उसको, कि आपने एक बात बोली, फिर आपके फ्रेंड ने बोली, फिर आपने दूसरी बोली, फिर उसने दूसरी बोली, इस तरह से एक सर्कल लेयर के ऊपर लेयर उसकी चलती रहती है। इस आपका डिस्कशन पंद्रह मिनट भी चल सकता है, बीस मिनट भी, आधा घंटा भी और एक घंटा भी, और हो सकता है दस मिनट में ख़त्म हो जाए। अब हम इस मॉडल की जो कुछ मेरिट्स हैं, डिमेरिट्स हैं, फीचर्स हैं, उसको हम समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले हम मेरिट की बात करते हैं। ये जो मॉडल है ये डायनेमिक है, यानी इसमें जो कम्युनिकेशन की प्रोसेस है वो लगातार चलती रहती है, यानी इसमें लगातार जो है कम्युनिकेशन की प्रोसेस है वो कंटिन्यूस फॉर्म में लगातार चलती रहती है। आपने कुछ बोला, सामने से कुछ बोला, फिर आप सुन रहे हैं, फिर आप जवाब दे रहे हैं, तो एक डायनेमिक प्रोसेस है, स्टैटिक नहीं है। देन इंटरैक्टिव है, जो OsgoodModel है उसमें इंटरैक्शन बहुत होती है। इससे पहले के जो लीनियर मॉडल थे वहाँ वन वे कम्युनिकेशन हो रहा था, लेकिन यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इंटरैक्शन हो रही है, यानी जब आप कुछ करें तो सामने से भी कहा, कुछ कहा जा रहा है। हमने पहले डिस्कस किया मल्टी लीनियर, या इसमें इसमें कई लाइन होती रहती हैं, क्योंकि जितना संवाद ज़्यादा लंबा चलेगा उतनी लाइन्स होंगी कम्युनिकेशन की, उतना ही ज़्यादा दायरा उसका बढ़ता जाएगा। ये circular model है, इससे पहले जितने मॉडल थे लीनियर मॉडल थे, circular model है क्योंकि आपने कुछ कहा फिर आगे से कुछ कहा गया, फीडबैक इसमें दिया गया, तो ये प्रोसेस आप कुछ कह रहे हैं फिर वापस आपके पास एक जवाब आ रहा है, फिर आप एक सवाल कर रहे हैं, फिर एक जवाब आ रहा है, तो फीडबैक, इसमें फीडबैक पे बहुत ध्यान दिया गया है। और फीडबैक जितना मजबूत होगा, यहाँ पे फीडबैक जितना आएगा उतनी ही प्रोसेस यहाँ पे न केवल लंबी चलेगी बल्कि कम्युनिकेशन इफेक्टिव भी होगा। ऑसगुड का जो communication model है वो सीरियस डिस्कशंस के लिए, यानी विचार विमर्श के लिए आप गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ पर डिस्कशन कर सकते हैं, सोसाइटी के अलग अलग जो एविल्स हैं उन पर डिस्कस कर सकते हैं, कई मुद्दे कई जिन पे आप विचार विमर्श कर सकते हैं और हम करते भी हैं, तो इसी श्रेणी में ये आता है। देन जैसा कि हमने बताया इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन, यानी जब अपने दोस्त से बात कर रहे होते हैं, टीचर से बात कर रहे होते हैं, तो इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन, जब पर्सन टू पर्सन कम्युनिकेशन होता है वहाँ पे ये मॉडल जो है एकदम सटीक बैठता है, उसके लिए बिल्कुल अप्रोप्रिएट है। देन डिमेरिट्स की अगर हम बात करें तो इस मॉडल में जो नॉइस फैक्टर है या जो कम्युनिकेशन के जो बैरियर हैं उनकी बात इतनी ज़्यादा नहीं हुई है। कई बार ऐसा होता है कि आप कहना कुछ चाह रहे हैं, जब दो लोग आपस में बात कर रहे होते हैं तो उसमें कई बार इश्यूज़ क्रिएट होते हैं, चाहे टीचर आपसे बात कर रहा होता है, चाहे अपने आप घर पे किसी से बात कर रहे होते हैं, तो वहाँ पे एक बैरियर ये आता है कि आप कहना कुछ चाह रहे होते हैं, समझने वाला कुछ और समझ रहा होता है, फिर वो सुन के कुछ और कह रहा होता है, फिर आपको वो नहीं समझ आ रहा होता है, यानी एक बैरियर है। तो कई बार इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन में बैरियर आते हैं इसी वजह से कि आप मीनिंग नहीं समझ पा रहे, तो उस वजह से बड़ी प्रॉब्लम आती है। तो इस मॉडल में उस नॉइज़ का, उस बैरियर का जिक्र नहीं किया गया कि नॉइज़ और बैरियर भी कई बार आ जाता है इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन में जब आप डिस्कशंस कर रहे होते हैं। दूसरा जो सबसे अहम बात है, इसमें जैसे level of understanding is not always same. जब दो लोग किसी विषय पर चर्चा कर रहे होते हैं तो जैसा कि हमने कहा कॉमननेस का एक कॉन्सेप्ट होता है, उन दोनों की उस विषय पर बराबर समझ होना बहुत ज़रूरी है। उनका जो सोचने का जो लेवल है वो एक जैसा होना बहुत ज़रूरी है। तो इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन की सक्सेस के लिए, उसको इफेक्टिव बनाने के लिए ज़रूरी है कि दोनों का जो स्तर है, दोनों में जो कॉमननेस है, समानता जो है वो होनी चाहिए हर स्तर की। अगर वो नहीं होती है तो आप वह जैसा आउटपुट चाह रहे हैं, जैसा कम्युनिकेशन को इफेक्टिव बनाना चाह रहे हैं, वो कई बार नहीं होता है। वो इस मॉडल में इसकी ओर ध्यान नहीं दिया गया है। देन कुछ फैक्टर्स होते हैं जो इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन में उसको सफल बनाते हैं, असफल बनाते हैं। जैसे ओकेजन होते हैं, हर मौके पे अलग-अलग मूड होता है। देन परसेप्शन होती है, हर आदमी की कुछ परसेप्शन होती है कुछ चीज़ों को लेकर के, ठीक है। तो ओकेजन, मूड, परसेप्शन, इस तरह के जो कुछ फैक्टर्स हैं उनको ज़्यादा डिस्कस नहीं किया गया, क्योंकि इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन में ये फैक्टर्स बहुत मायने रखते हैं कम्युनिकेशन को इफेक्टिव बनाने के लिए। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज हमने चर्चा की OsgoodModel of Communication के बारे में, और इस मॉडल को जो खास बनाता है वो बनाता है कि इसमें जो फीडबैक का मैकेनिज्म है, जो इंटरैक्टिव है ये मॉडल, डायनेमिक ये मॉडल है, वो कहीं ना कहीं इस मॉडल को खास बनाता है और एक इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन के लिए बिल्कुल अप्रोप्रिएट मॉडल नज़र आता है। तो प्रिय विद्यार्थियों, कम्युनिकेशन मॉडल्स की जो हमारी सीरीज़ है उसके अगले वीडियो में हम एक और नए मॉडल पर चर्चा करेंगे। तब तक आप जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Mass Comm Junction. धन्यवाद।